गाईज सिर्फ 2,000 रुपे से पर्चेस कर सकते हो आप लोग इन पपीज को आज आप लोग की वो क्वाईश पूरी होने वाले हैं जो कि आप लोग हमेशा मुझसे करते थे और मैंने भी कभी सपने में नहीं सोचा था कि इतने कम प्राइस में मैं कभी आप लोग लिए ऐसी वीडियो लेकर आऊंगा क्योंकि कमाई सेक्षिन में तो आप लोग चरूँ देखते होंगे कि बहुत से लोग मुझसे रिक्वेस्ट करते हैं कि भाई 2000 या 3000 में कोई पपी लेकर आओ और मैं हमेशे हैं सोचता था कि वह इस प्राइस में तो शयाद आप लोग को कोई पपी नहीं मिल पाएगा लेकिन इस वीडियो ने मुझे गलत साबित कर दिया क्योंकि आज की इस वीडियो के थुरू आप लोग सिर्फ 2000 रुपे में पपी को पर्चेस कर सकते हो तो कई सलिए बात करते हैं हमारी आज की इन डोग स्पीड के बारे में फैसे मा आप लोग को बता दू कि आज की वीडियो में हम लोग एक नहीं दो नहीं बलके तीन तीन डोग स्पीड के बारे में बात करने वाले हैं तो चिन डोग स्पीड के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं वो है American Bully, Labrador and Pit Bull और फ्रेंच सिर्फ एक ही Dog Speed का नहीं बलकि सभी Dog Speed का प्राइस आप लोग को बिल्कुल चीप देखने को मिलेगा फिकर्स ओनर के कुछ इस्यूज होने के विए से उन्हें ये इतने कम प्राइस में सेल करने पड़ रहे हैं तो फ्रेंच सबसे पहले अगर American Bully पपीज के बारे में बात करें तो फ्रेंच पपीज काफ़ी अच्छी क्वालिटी में है और ये XL साइज में है वैसे American Bully में Pocket एक Common Size है जो कि आप लोगों हर किसी के पास देखने को मिल जाएगा लेकिन XL Size काफ़ी कम लोगों के पास मिलेगा और फ्रेंच एक चीज और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि आप लोग ये चीज बिलकुल ना सोचें कि पपीज का प्राइस कब है तो आप लोगों को इनके quality में भी कोई compromise करना पड़ेगा ऐसा बिलकुल भी नहीं है पपीज जो है वो सभी के सभी काफ़ी ये अजार उपे एंड गाइस ये प्राइस भी फिक्स नहीं है इसमें भी आप लोगों को थोड़ा बो डिसकाउंट मिल सकता है और फ्रेंस अगर आप लोग 6,000 पीस भी अहीं नहीं कर पारे तो उससे कम प्राइस में आप लोग को ये लेब्रेडोर पपी मिल जाएगा च इस वीडियो से कम प्राइस आप लोगो पूरे यूटूब पर देखने को नहीं मिलेगा तो ये जो लेब्रेडोर पपी है ये 35 डेस का हो चुका है और उनरे जो इसके प्राइस के डिमांड की है वो के चैस 5,000 पीस यानी सिर्फ 5,000 रुपे और दोस्तो इसका प्राइस भ पहले मैंने इतना कम कब भी नहीं देखा जो कि आज आप लोगो को मिल रहा है और ये चीज में आप लोगो को बताए चुका हूँ कि ओनर के कुछ रिजन्स की वेज से पपीस का प्राइस इतना कम रखा गया तो भाइच ये चो पीट बुल पपी है ये 35 डेस की हो चुकी ह एंट ओनर की जो लोकेशन है वो है रूड की हरीदवार उत्राखंड से एंट ओनर आप लोगो अप टू 30 किलोमेटर्स तक टिलिवरी प्रोइड करा देंगे या फिर आप लोग ओनर के पास जाकर भी इन पपीस को पर्चेस कर सकते हैं तो फाइनल अगर इसके प्राइस के पपी नहीं मिल पाएगा और वो भी ऐसी क्वालिटी में भाई मैं आशा करता हूं जितना मज़ा मुझे इस वीडियो को बनाने में आया उससे ज्यादा मज़ा आप लोग को ये वीडियो देखने में आया होगा प्लीज अगर मज़ा आया तो वीडियो को लाइक करें चैन